मकर संक्रानम्ती पर्व पर लोग चाफ से तिलगुड का सेवन करते हैं। सनातन धर्म में इस पर्व पर इसके सेवन की परंप्रा भी है। इसके पीछे खास कारण भी है, जिसे लोग कम ही जानते हैं। मकर संक्रांति पर पर तिल गुड के सेवन से अंतहशुद्धी होती है। पुजा, पाठ, साधना, में भी ये सहायक होती है। तिल गुड के दानों में घर्षण होने से साथविक्ता का आदान प्रदान भी होता है। तिल में सत्व तरंगे ग्रहन और प्रिक्षेपित करने की क्षमता अधिक होती है। श्राधह में तिल का उप्योग करने से असुर इत्यादी विग्ण नहीं डालते। सरदी के दिनों में मकर संक्रांती पर पर तिल खाना लाब प्रद होता है। इस दिन तिल का तेल एवं उप्तन शरीर पर लगाना, तिल मिश्रित जल सिस्नान, तिल मिश्रित जल पीना, तिल होम करना, तिल दान करना, इन छहों पद्धतियों से तिल का उप्योग करने वालों के सर पापनश्ट होते हैं। भारतिये संस्कृती, प्रकृती और जीवन मूलियों में भी मकर सक्रान्ती खास है. इस दिन सूर्य धनू राशी से मकर राशी में प्रवेशकर उत्तरायन हो जाते हैं. इस दिन से प्रकृती वसंत की ओर बढ़ती है. उत्तरायन में मृत्यो हुए व्यक्ती की अपेक्षा, दक्षिनायन में मृत्यो हुए व्यक्ति की दक्षिन, यम, लोप में जाने की संभावना अधिक होती है। प्रते एक धार्मिक कार्य के लिए उत्तरायन शुब माना जाता है। इसलिए महाभारत युद्ध के दोरान भीश्म पितामह ने अपने देह त्याक के लिए उत्तरायन को ही चुना था। माना जाता है कि इस दिन सूर्य भगवान अपने पुत्र शनी से मिलने उनके घर जाते हैं। इसी दिन भागीरत के प्रयास से मा गंगा का धर्ती पर अवतरन हुआ था। इसलिए गंगा सागर मेले का आयोजन भी किया जाता है। शास्त्रों में सूर्य के उत्तरायन को देवताओं के दिन के रूप में जाना जाता है जो एक सकारात्मक रूप है, जिस कारण इस दिन पर वरत किया जाता है और मंदिरों में पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन नदियों में स्नान, पूजा, दान का भी महत्व है अलग-अलग स्थानों पर मकर संक्रांती को अलग-अलग नामों और तरीकों से जाना और मनाया जाता है जैसे दक्षिन भारत में पोंगल, उत्तर भारत में लोहडी इत्यादी श्री रादे, जैसे किष्णा, आज मकर संक्रांती के परवपर सुर्य भगवान धनूरासी से निकल कर मकरासी में परविश्च करते हैं इस सुर्य भगवान की प्रसंता के लिए तिल, गूड, अन, धन, वस्त्र, आदी का दान देकर भगवान सुर्य को प्रसंत किया जाता है और इस परम पवित्र घाट पर, परम पवित्र गंगा इबना सुर्शती महिया जी के संगम घाट पर सांध करके ब्रामनों को उचित दान देकर उनका असिर्वाद प्राप्त करके अपना और अपने जीवन और पित्रों का उधार करने के लिए यह परम बनाया जाता है इसलिए सर्वाजन जीवन को इस आस्ता के समय आस्ता की डूप की लगा कर अपने जीवन को धंदे बनाना चाहिए इतार्थ और कृतात होना चाहिए जैस्तिर कृष्णा रादे रादे